श्री गनपती गनेश भगवाने की जए श्री हरी लक्ष्मी नारायन विश्णू भगवाने की जए श्री शिवशंकर भोले नाथे की जए तो प्रभु के प्यारे भक्तो आज मैं आपको कार्तिक पूर्णिमा की विधी और इसका एक आख्यान सुनाने जा रहा हूँ एक पौरानिक कथा सुनाने जा रहा हूँ आज पूर्णिमा के दिन ही भगवान श्री शिवशंकर महादेव जी ने त्रिपुरा सुर नाम के दैत्यों का संगार किया था और इसलिए भगवान शिवशंकर जी के नाम से इसे त्रिपुरी पूर्णिमा भी कहा जाता है इस तिथी को भगवान श्री विश्णू जी का मत्यवतार भी हुआ था जिन्नोंने सब तरिशियों को उस प्रले जल में बचाके रखा इस दिन गंगा सनान करना चाहिए दीप का दान करना चाहिए इस पूर्णिमा को सभी शनान आदी करके दीप दान करते हैं और दीप दान आदी का विशेश महत्व है इस कार्थिक पूर्णिमा में यदी कृति का नक्षत्र हो तो इसको महा कार्थिकी पूर्णिमा भी कहते हैं भर्नी नक्षत्र होने से जे पूर्णिमा बहुत विशेश फल दाई हो जाती है विशेश का रिसमे ओम नमू भगवती वासु दिवाई इस मंतर से भगवान श्री क्रिशन जी की 101-108 नाम की माला से पूजा की जाती है और 5 दिनों तक लगातार घी का दीपक जलता रहना चाहिए मंत्र से घी का दीपक तिल और जों की 108 आहूतियां देते हुए हवन करना चाहिए और घी तिल और जों की 108 आहूतियां देते समय जो हवन किया जाता है उसमें इस मंत्र का उचारन करना चाहिए ओम विश्यन वे नमा स्वाहा। तो प्रभू के प्यारे भगतोव एस मंतर से कार्थिक शुकल पक्ष की पूर्निमा को हवन करने से आपके घरों में सुख सम्रिधी बढ़ेगी, सुख शान्ती बढ़ेगी, बच्चों की आजू में विद्धी होगी और आपको धन धाने की प्राप्ती होगी भगवान श्री हरी विश्णू आप पर अपनी किरपा बनाई रखेंगे तो हे भगतों जिये जो मैं आपके लिए कता ला रहा हूं बहुत महिनत और बहुत ही पौरानों से ढूंड कर ला रहा हूं इसलिए मेरे इसे चैनल को आगे बढ़ाने में मेरा सहयोग कीजिये और इसे एक प्यारा सा लाइक दीजिए, एक प्यारा सा शेर कीजिए, एक प्यारा सा कॉमेंट कीजिए और इसको सब्सक्राइब कीजिए, ये चैनल बिल्कुल फ्री है, इसके कोई पैसे नहीं लगते, सो भक्तो मेरा सा दीजिए, और भगवान श्री राम जी की क्रिपा प्राप्त करने के लिए हमारे साथ जुडिए, ताकि मैं ऐसी धार्मिक कताई, विवाह की सामगरी, पूजा की वीडियो और कताई आप तक पहुंचाने का प्रयास करूँ, बोलिए श्री हरी विश्नु